दोस्तों, आप सबका स्वागत है अपने चैनल DOER में। और दोस्तों, आज जो मैं Vacancy लाया हूँ दोस्तों, ये निकली है आपकी office of cantonment board Subathu, ministry of defence, government of India. तो चलिए जल्दी से इस Vacancy को हम लोग देख लेते हैं। ये आपकी दोस्तों जो Vacancy निकली है, ये निकली है ट्वेल्थ दिसंबर को, और इसमें जो पोस्ट है वो हिंदी क्लर्क की है, pharmacist, meter reader cum pipe fitter, peon, nurse दाई और आपके माली। तो इसमें हम लोग ध्यान देंगे pharmacist की। तो यहाँ पे एक Vacancy ही है, आपका पे स्केल लेवल एट है और इसमें जो एज मांगी गई है वो 21 साल से 30 साल यहाँ पे मांगी गई है। फिर यहाँ पे आपकी क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो आपको चाहिए ten plus two in science और its equivalent from a recognise university, bachelor degree या फिर डिप्लोमा इन फार्मेसी होना चाहिए आपके पास, और आप रजिस्टर्ड होना चाहिए with the pharmacy council of the concerned state या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के। तो अगर ये तीन चीज़ें हैं तो आप ये Vacancy यहाँ पे भर सकते हैं। फिर यहाँ पे एज लिमिट है वो मैं आपको बता चुका हूँ कि 21 से 30 साल है, और इसमें रिलैक्सेशन भी है एक सर्विस मैन वगैरह के लिए, तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस लगनी है दोस्तों वो 500 रुपीज़ लगनी है, जो कि उन candidates के लिए जो कि यूआर और ओबीसी कैटेगरी में फॉल करते हैं, और 300 रुपीज़ लगेगी for SC and ST category candidates. तो आपको जाना कहाँ है, ये वेबसाइट आपके स्क्रीन में दिख रही है, इस वेबसाइट पे आपको जाना है, लॉगिन करना है और इसके बाद आप वहाँ पे फॉर्म भर के एप्लीकेशन फ़ी वहाँ पे आप सबमिट कर सकते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पे है मोड ऑफ एप्लीकेशन, तो application shall be submitted only via email on office email. तो आपको जो एप्लीकेशन है वो जो यहाँ पे दे रखी है इन्होंने email ID career dot C B S U B A T H U at the rate Gmail dot com, इसमें आपको फिल करनी है। और neatly filled application form on prescribed format, clearly scanned after affixing latest photograph and sign of the candidate shall be sent via email along with all documents of qualification and payment receipt in PDF JPEG format only. तो दोस्तों जो मैंने आपको वेबसाइट बताई थी उस पर जाके आपको एप्लीकेशन फ़ीस वहाँ पे सबमिट करनी है, और ईमेल के थ्रू जो कि मैंने अभी आपको बताया उसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ साथ जो आपका रिसिप्ट है, जो पेमेंट रिसिप्ट था और documents वगैरह हैं वो पीडीएफ या जेपीईजी फॉर्मेट में ही उसको वहाँ पे सबमिट करना है। ये आपका दोस्तों 12 दिसंबर से शुरू हो चुका है और last date of receipt of online application है 20 जनवरी। तो अभी आपके पास काफ़ी दिन है, लेकिन कोशिश करिएगा कि इसको आप जल्दी भर दीजिएगा। Admit card, hall ticket, call letter will only be communicated through email ID. तो ईमेल आईडी में ही सारी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी कि कब आपका एडमिट कार्ड आएगा, आगे की प्रोसीजर वगैरह भी, गाइडलाइंस वगैरह सब उसमें ही मिलेगा। तो कोशिश करिएगा कि आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी कहीं से गलत ना हो।
फिर मोड ऑफ सिलेक्शन, तो selection will be subject to the performance of candidate in the under mention test. तो आपका टेस्ट होगा वहाँ पे। Final selection merit will be based on written test और skill test. Written test will be of 85 marks. तो रिटन टेस्ट आपका 85 मार्क्स का होगा, जिसमें आपके multiple choice objective type question आएंगे, जिनका ड्यूरेशन दोस्तों रहेगा one and half hours, means 90 minute का रहेगा, जिसमें आपको 85 मार्क्स के वहाँ पे क्वेश्चन करने हैं। और स्किल टेस्ट आपका रहेगा 15 मार्क्स का। Date, time and venue for written test and skill test will be intimated through email. तो ईमेल के थ्रू आपको बता दिया जाएगा कि कब आपका एग्जामिनेशन है। फिर दोस्तों टाइपिंग टेस्ट भी होगा, लेकिन वो केवल क्वालिफाइंग होगा, ठीक है। तो आपको अगर थोड़ी बहुत टाइपिंग टेस्ट आती है तो आप वो कर सकते हो। अगर आपको टाइपिंग सुधारनी भी है तो एक फ्री सॉफ्टवेयर आता है टाइप मास्टर का, उसको आप डाउनलोड करके घर में भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर penalty for wrong answer, candidate should note that there will be penalty, negative marking होगी for wrong answer marked by candidate in the objective type question paper. तो दोस्तों यहाँ पे आपका निगेटिव मार्किंग भी होगी, लेकिन इन्होंने यहाँ पे बता नहीं रखा है कि कितनी निगेटिव मार्किंग होगी। eligibility क्राइटेरिया वो मैंने आपको बता ही दिया है। General conditions, documents required at the time of scrutiny, documents along with application, rejection की कंडीशन क्या है, selection will also subject to the following condition. तो अगर आपका वहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है, इसके बावजूद कुछ चीज़ें यहाँ पे देखी जाएगी, जैसे आपका मेडिकल फिटनेस टेस्ट होगा, करेक्टर वेरिफिकेशन होगा आपका, करेक्टर documents, और एक्स सर्विसमैन के लिए उनकी सर्टिफिकेट, डिस्चार्ज बुक और educational qualification certificate and experience certificate, ये सब देखे जाएंगे। साथ ही साथ आपके जितने भी documents हैं इश्यूइंग अथॉरिटी से, वो सब वहाँ पे चेक होंगे। तो यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि how to apply for the post, कैसे आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, ये सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे दे रखी है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। कोशिश करिएगा कि इसको जल्दी से फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा, ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम आती है तो भी आपके पास दिन रहें और वो क्वेरी आपकी सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पे सिलेबस दिया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों questions related to pharmacy, current events of national and international importance, general science, comprehension, local reasoning and analytical mathematical ability, general mental ability और बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर। तो इस पे से आपके क्वेश्चन यहाँ पे बनेंगे। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए बस इतना ही। ये Vacancy निकली थी, और भी काफ़ी वैकेंसीज हैं जिसका मैं वीडियो आपके लिए लाऊंगा, लेकिन दोस्तों आपको कोशिश करनी है कि यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा, ताकि कोई भी जॉब नोटिफिकेशन आती है तो आपको सबसे पहले इंटीमेट हो जाए। Thank you, take care, bye bye.